Hello friends, मैं हूं अजीज शेख, आप देख रहे हैं movies talk चैनल, जिस पर आज मैं बात करने वाला हूं मैट रीव्स की batman फिल्म की रिवील की गई रेटिंग्स के बारे में, जिसे ऑफिशियली रिवील कर दिया गया है कि एक्चुअल में मैट रीव्स का ये batman का यूनिवर्स पीजी थर्टीन का रहेगा, आर रेटेड बिल्कुल भी नहीं। खैर तो ये बात बहुत ही छोटी है जिसे लेकर डीसी फैंस आग बबूला है, क्योंकि उनके अकॉर्डिंग इस फिल्म की रेटिंग आर रेटेड ही रहना चाहिए, पीजी थर्टीन बिल्कुल भी नहीं। तो अब इसे लेकर किस तरीके की कंट्रोवर्सी चल रही है, चलिए उन सारी की सारी डिटेल्स पर बात करते हैं और हाँ मेरे ओपिनियन पर भी, लेकिन उससे पहले बनेगी मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट, जो कि है चैनल को Subscribe, वीडियो को लाइक और शेयर करने की। सो फ्रेंड्स, तो जब इस फिल्म की ऑफिशियली रेटिंग्स को रिवील किया गया था तो मैंने यही सोचा था कि अपने शॉर्ट चैनल पर मैं इसे फिल्म के रनिंग टाइम रिवील होने के साथ साथ कवर कर लूंगा, क्योंकि कई लोगों का डाउट इस फिल्म के ट्रेलर को देखकर यही था कि ये फिल्म आर रेटेड की कैटेगरी में आएगी, जिससे बच्चों को दूर रखा जाएगा। लेकिन अब पीजी थर्टीन की रेटिंग के आने से ये बात बिल्कुल साफ हो जाती है कि batman का ये यूनिवर्स भी क्रिस्टोफर नोलन की तरह बच्चों को ध्यान में रखकर बनाया गया है। लेकिन जिस तरीके का इसका पहला ट्रेलर था, यानी कि जिसमें हमने ब्रूटल batman को देखा था एक शख्स को मारते हुए, उससे तो डेफिनेटली ये फिल्म आर रेटेड की ही लग रही थी, जिसमें मैं क्या कोई भी डीसी का डाई हार्ट फैंस बिल्कुल भी जाना नहीं चाहेगा, क्योंकि batman का कैरेक्टर सभी के लिए है और इसका पूरा का पूरा यूनिवर्स भी, जिसे बिना आर रेटेड के पीजी थर्टीन में भी बहुत ही अच्छी तरीके से यूज किया जा सकता है। और एग्जाम्पल हमारे सामने डार्क नाइट की ट्रिलॉजी का है, जिसकी राह पर चलते हुए ये फिल्म भी पीजी थर्टीन की ही कैटेगरी में आ रही है। लेकिन ट्रेलर ने जिस तरीके की उम्मीद बांध रखी है, उससे तो नो डाउट ये बात साफ साफ पता चल जाती है कि batman का ये यूनिवर्स काफी ज्यादा बड़ा और डार्कनेस से भरा भी होगा। बस जो देखने का पॉइंट है वो यही रहेगा कि क्रिएटर्स की तरफ से उसे किस तरीके से प्रेजेंट किया जा रहा है। लेकिन अब कई सारे आर रेटेड को सपोर्ट करने वाले जो फैंस है डीसी के, उनकी तरफ से इस फिल्म को बहुत नहीं बल्कि हिसाब से काफी ज्यादा बैकलैश मिल रहा है कि इस फिल्म की इस तरीके की रेटिंग यही बताती है कि इस बार का batman बच्चों के लिए है। वेल तो आपको उनकी बातों पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं देना है, क्योंकि एग्जाम्पल मैंने आपको दे दिया है, बाकी मर्जी तो आपकी है, क्योंकि ऐसे लोग बोलते रहते हैं जिन पर कोई भी ज्यादा बिलीव नहीं करते, सिवाय उन कम्युनिटी के जो लोग उनसे बिलोंग करते हैं। और रही बात आर रेटेड की, तो सुपर हीरोज के जॉनर में आर रेटेड भी सक्सेस है और पीजी थर्टीन तो है ही। लेकिन बात रही आर रेटेड की, तो उसे प्रेजेंट करने का तरीका होना चाहिए और काफी अच्छा कंटेंट, जिसे लेकर आर रेटेड की रेटिंग के साथ खेला जा सकता है। लेकिन batman अभी के लिए तो उस कैटेगरी में, जैसे कि मैंने कहा, बिल्कुल भी जाना डिजर्व नहीं करता, क्योंकि पीजी थर्टीन की रेटिंग में बहुत कुछ दिखाया जा सकता है जिससे बच्चे से लेकर बड़े ऑब्वियसली खुश ही होंगे। बाकी डाई हार्ट फैंस के लिए रेफरेंस और फिल्म में कई सारी डीप मीनिंग फिल्म की सोच और कहानी को वैसे ही डार्क कर देते हैं, जिस कारण से फिल्म फैंस के नजर में उनकी डार्क वर्जन की फिल्म होती है। और इसमें फिलहाल तो क्रिस्टोफर नोलन बहुत ही ज्यादा एक्सपर्ट थे, जिसमें अब देखना इंटरेस्टिंग यही रहेगा कि मैट रीव्स फैंस को कितना ज्यादा सर्व करने वाले हैं, क्योंकि फिल्म का ट्रेलर प्रॉमिसिंग से भरा पड़ा है, जिस पर मैं क्या किसी भी फैंस को बिल्कुल भी डाउट नहीं होगा। बाकी अब आपकी कैटेगरी कौन से फैंस के अंडर आती है वो तो आप मुझे कमेंट कर बता सकते हो, क्योंकि मैंने अपनी राय और इस आर रेटेड के झमेले के अपडेट को आपके सामने रख दिया है, जिसे लेकर फिलहाल तो कंट्रोवर्सी चल रही है। बाकी हाँ, जैक स्नाइडर के भी चैप्टर को मैं जल्द से जल्द कवर कर कर आपको उसकी भी पूरी की पूरी अपडेट दे दूंगा, और बेन अफ्लेक के इंटरव्यू का भी, जिसमें उन्होंने अपने batman के कैरेक्टर को गुड बाय बोल दिया है। लेकिन फिर भी कुछ फैंस हाथ धोकर उनके और अभी के लिए तो वार्नर ब्रदर्स वालों के पीछे पड़े हैं। खैर लेकिन जो भी हो वो टॉपिक जल्द से जल्द कवर करने की मेरी कोशिश रहेगी।
बाकी अब खत्म कर देते हैं वीडियो को यहीं पर। मैं हूं अजीज शेख, आप देख रहे थे movies talk चैनल, जिसे अगर आपने अभी तक Subscribe नहीं किया है तो Subscribe कर लीजिए और बगल में बने हुए इस बेल आइकन के साथ साथ नोटिफिकेशन को भी ऑल पर क्लिक कर दीजिएगा। और इसके अलावा अगर आप मुझे फॉलो मेरे Instagram, Twitter, Facebook और Telegram के ग्रुप में नहीं करते तो वहां पर भी कर लो, जहां पर फिल्मों से रिलेटेड डिस्कशन होते रहते हैं। बाकी मैं मिलता हूँ जल्दी आपसे दूसरी किसी वीडियो में किसी और फिल्म या फिर किसी और सीरीज के टॉपिक पर बात करते हुए। तब तक के लिए आप मेरे चैनल के बाकी दूसरे वीडियोस को भी इंजॉय कीजिए। Till then bye.